Hello friends, welcome to my YouTube channel K L study. Friends, Madhya Pradesh शिक्षक भर्ती चयन परीक्षा दो हज़ार चौबीस के लिए हमने हमारे बायोलॉजी के प्रैक्टिस सेट स्टार्ट किए थे, तो उसी क्रम में ये हमारा प्रैक्टिस सेट नंबर सेवन रहने वाला है। तो सबसे पहले इसकी थ्योरी हमने कवर कर ली थी, उसके बाद क्रमबद्ध तरीके से आपको ये प्रैक्टिस सेट स्टार्ट करवाए हैं। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि सबसे पहले आप थ्योरी को क्लियर करें, इसके बाद इन प्रैक्टिस सेटों को लगाइए तो आपका रिवीजन भी होगा और यहाँ पर कुछ नए तरीके से जो क्वेश्चन बनते हैं वो भी आपको देखने को मिलेंगे। और यहाँ जो क्वेश्चन कराए जाते हैं ये किसी ना किसी आपके एग्जाम्स में पूछे गए ही क्वेश्चन हैं और संपूर्ण विश्लेषण यहाँ आपको देते हैं, तो इनसे आपको एक आइडिया भी लग जाएगा कि किस तरीके से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ठीक है, तो डेली हम यहाँ पर दस क्वेश्चन आपको करवाते हैं, तो इन दस क्वेश्चनों का जब विश्लेषण देते हैं तो आप स्वयं अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कितने सारे यहाँ क्वेश्चन आपके कवर होते हैं। ठीक है, तो जो बायोलॉजी की हमने थ्योरी क्लियर की है उसमें बेसिक से सारी जानकारी आपको बताई, पात्रता परीक्षा के SYLLABUS को ध्यान में रख करके। ठीक है, क्योंकि आपके जो टॉपिक हैं बायोलॉजी के वो तो सेम ही रहने हैं, चाहे आ, आपका SYLLABUS आपके सामने हो या ना हो। जैसे सजीव जगत है, ठीक है, तो जो सजीव जगत होता है इसमें आपको जो है सजीव जीवों के बारे में पढ़ना होता कि क्यों जीव जीवित है, ठीक है, कैसे उसका निर्माण हुआ है। तो सजीव जगत में सबसे पहले हमने क्या पढ़ा था, कोशिका पढ़ा था। ठीक है, कोशिका की संरचना क्या होती है, कोशिकाएं कितने प्रकार की होती हैं, विभिन्न प्रकार के कोशिकांग क्या कहलाते हैं, ये सारी चीज़ें हमने आपको अच्छे से पढ़ा दी थी। और इनके जो प्रैक्टिस सेट हैं वो भी हमने बेसिक से शुरू किए थे। सबसे पहले कोशिका पर बनने वाले बेसिक क्वेश्चन आपको प्रैक्टिस सेट फर्स्ट में करवाए। इसके बाद विभिन्न जो सेल ऑर्गेनल्स यानी आपके <clears throat> कोशिकांग होते हैं, जैसे राइबोसोम, माइटोकॉन्ड्रिया हो गया, गाल्जी उपकरण हो गया या अन्य कोशिकांग एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम हो गया, तो इनसे जो क्वेश्चन बन सकते थे वो सारे आपको करवाए। तो पहले तो हम बेसिक चीज़ें आपको क्लियर करवाते हैं, जब आपको बेसिक की जानकारी हो जाती है तो फिर आप डिफ़िकल्ट क्वेश्चंस को भी यहाँ हल कर पाते हैं। ठीक है, तो ये हमारा जो क्रमबद्ध तरीके से हम प्रैक्टिस सेट लगा रहे थे उसी क्रम में प्रैक्टिस सेट नंबर हमारा सेवन रहेगा। और इसमें हमने जो कोशिका विभाजन आपने देखा होगा और पढ़ा भी होगा थ्योरी में, जो कोशिका विभाजन है, स्लाइडेन स्वान ने कोशिका जो सिद्धांत दिया था वो भी हमने कवर कर करवा दिया था आपको। अब जो कोशिका विभाजन है वो कितने प्रकार का होता है, किस तरीके से इनकी जो स्टेजेस होती हैं उनको आपको पढ़ना है। तो आप थ्योरी वाला सेशन ज़रूर देख लें क्योंकि इससे बहुत डिफ़िकल्ट क्वेश्चन बनते हैं। तो आज के सेशन में हम कोशिका विभाजन से ही संबंधित क्वेश्चन देखेंगे। इसके बाद <clears throat> नेक्स्ट प्रैक्टिस सेट में इसके डिफ़िकल्ट क्वेश्चन देखेंगे, ठीक है। तो आइए स्टार्ट करते हैं आपका आज का प्रैक्टिस सेट। और आपको बता दें, हमने जो आपके MPTET varg दो के प्रीवियस क्वेश्चन पेपर हैं, ठीक है, उनको भी उठाया है। तो केवल आठ से दस क्वेश्चन हम उसमें करेंगे, पूरे विश्लेषण के साथ में आपको वहाँ पर बताएंगे। तो एक आपका प्रीवियस जो अठारह फरवरी का था, सेकेंड शिफ्ट से आपके साइंस के जो हैं एग्ज़ाम स्टार्ट हुए थे, तो उसका जो आ, साइंस के साठ क्वेश्चन उसमें पूछे जाते थे पहले। तो इन साठ क्वेश्चनों में जो है आपकी पेडागॉजी भी मिक्स रहती थी, तो पेडागॉजी के क्वेश्चन अभी हम छोड़ देंगे। केवल जो आपके साइंस केमिस्ट्री, साइंस में आपके केमिस्ट्री, फिजिक्स और जो बायोलॉजी से क्वेश्चन बने थे उनको कवर करेंगे, ठीक। <clears throat> तो उसका भी आपको बहुत अच्छा विश्लेषण देंगे। तो इसी तरीके से आप जुड़े रहेंगे तो आपको हंड्रेड परसेंट बहुत अच्छी चीज़ें यहाँ पर बहुत अच्छे मैटर के साथ में मिलेंगी। तो आपसे रिक्वेस्ट करेंगे कि पात्रता परीक्षा की जो क्लासें डली हुई हैं, चाहे वो केमिस्ट्री की हो या फिजिक्स की हो, आप वो सभी देख लें, क्योंकि बहुत अच्छा डाटा हमने आपको दिया था। और आप जब प्रीवियस क्वेश्चन पेपर लगाएंगे तो यदि <clears throat> पात्रता परीक्षा के जो हमने क्लास ली थी उसको देखेंगे तो बिल्कुल हर क्वेश्चन आपको वहाँ मिलेगा, क्योंकि डीप में पढ़ने का यही लाभ होता है कि क्वेश्चन कहीं से भी उठ करके आ जाए, यदि आपने डीप में और समझ करके पढ़ा है तो वो आप क्वेश्चन ज़रूर कर ले जाएंगे, ठीक। तो देरी ना करिए, अब हम देख लेते हैं आज का अपना सेशन। तो सबसे पहले यहाँ पर देखेंगे क्वेश्चन नंबर इकसठ से यहाँ स्टार्ट होगा, क्योंकि हमारे प्रैक्टिस set six तक आप देखेंगे तो वहाँ साठ क्वेश्चन हमारे हो चुके हैं। और आप देखेंगे यदि आप इन साठ क्वेश्चनों को लगाएंगे तो आपके कम से कम कम से कम यहाँ बात करें तो हज़ार क्वेश्चन क्लियर होंगे, क्योंकि जितने फैक्ट हम यहाँ विश्लेषण में आपको देते हैं हर फैक्ट से एक क्वेश्चन आपका बन जाता है, ठीक। तो अब कुछ कमेंट्स आते हैं कि केमिस्ट्री फिजिक्स भी स्टार्ट करिए, तो हमारा उद्देश्य ये नहीं है कि जल्दी जल्दी आपको हर चीज़ करवा दें, क्योंकि अभी हमारे पास में टाइम है, ठीक है, और बहुत समय हो गया है जब से हमारी रेगुलर क्लासेस भी आती रहती हैं। यदि आप देखते हैं तो फिर आपको पता होगा कि किस तरीके से हमने आपको बायोलॉजी की थ्योरी क्लियर करवाई है और अभी भी इसी की क्लासें हम आपको दे रहे हैं। एक बार हमारी ये क्लासें कंप्लीट हो जाएंगी, इसके बाद हम केमिस्ट्री फिजिक्स स्टार्ट करेंगे, ठीक है। तो पहले थ्योरी पढ़ लेते हैं, प्रैक्टिस सेट लगा लेते हैं, और फिर जब आपका नोटिफिकेशन आ जाएगा तो एक बार इनका रिवीजन फिर से करेंगे। तो और यहाँ जो हम <clears throat> आपको थ्योरी बताते हैं वो किसी एक बुक से नहीं, बल्कि आपकी जितनी भी ऑथेंटिक बुक्स होती हैं, एन सी ई आर टी हो या अन्य जो ऑथेंटिक बुक्स होती हैं, सभी से लेकर के हम चलते हैं, ठीक। तो क्वेश्चन देखिए यहाँ पर <clears throat> यहाँ पर बड़ी नहीं होगा, यहाँ बड़े होगा, ठीक है। तो बड़े जानवरों में कितनी कोशिकाएं होती हैं, इस तरीके से आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है। अब ऑप्शन दिया है यहाँ पर आपका दसों, सैकड़ों, हजारों या अरबों। तो इसका कोई एग्जैक्ट आंसर नहीं है, यहाँ जो सबसे बड़ी संख्या है वो इसका करेक्ट आंसर होगा। तो जो बड़े जानवर होते हैं उनमें अरबों कोशिकाएं हो सकती हैं। अब कोशिका आपको बहुत अच्छे से बताया कोशिका क्या कहलाती है, ठीक है। जीवों की संरचनात्मक कार्यात्मक इकाई कोशिका होती है। फिर कोशिकाओं के जो समूह होते हैं वो ऊतक कहलाते हैं। फिर आपको ऊतक भी हमने बहुत अच्छा पढ़ाया है। इसके बाद ऊतक से आपके अंग बनते हैं, अंग तंत्र बनते हैं, फिर शरीर का निर्माण होता है। तो ये चीज़ें, ठीक है। कितनी कोशिकाएं होती हैं बड़े जानवरों में? अरबों कोशिकाएं होती हैं। अब देखिए कुछ फैक्ट देखते चलते हैं इर्द गिर्द, यदि इससे क्वेश्चन बने तो आप उसको भी कर पाएँ। तो देखिए जानवर लाखों करोड़ों यानी अरबों कोशिकाओं से मिलकर बने होते हैं। नेक्स्ट है मनुष्य चालीस खरब से अधिक कोशिकाओं से मिलकर बना है, लगभग में है ये डाटा, ठीक। नेक्स्ट है प्रत्येक जानवर की कोशिका का एक महत्वपूर्ण कार्य होता है जो उसे जीवित रहने और पनपने में मदद करता है। तो जितनी भी कोशिकाएं हैं उनका अपना एक अलग महत्वपूर्ण कार्य करता है और फिर जो कोशिकाओं के समूह बन जाते हैं जो अपना अपना काम बांट लेते हैं वही ऊतक कहलाते हैं, ठीक है। अब जो ऊतक होते हैं इनका भी अपना अपना काम बटा होता है। कुछ ऊतक होंगे जो आपके पाचन तंत्र के लिए हेल्प करेंगे, कुछ जो ऊतक होंगे वो श्वसन तंत्र में कार्य करेंगे, ठीक है। तो इस तरीके से। नेक्स्ट है पशु कोशिकाएं कई भागों से बनी होती हैं जिन्हें अंगक कहा जाता है। अंगक आप समझ रहे हैं, सेल ऑर्गेनल्स ही आपके अंगक हैं, ठीक है, जो एक साथ काम करते हैं और कोशिका को कार्य करने में सक्षम बनाते हैं। जैसे आपने तो पढ़ लिया कोशिका, अब पादप कोशिका है, जंतु कोशिका है, तो आपने देखा होगा, मान के चलिए जंतु कोशिका है तो इसके अंदर विभिन्न अंगक हैं। अंगक मतलब सेल ऑर्गेनल्स हैं। इसके अंदर माइटोकॉन्ड्रिया भी है आपका, केंद्रक भी है आपका, आपके राइबोसोम भी हैं, आपका गाल्जी उपकरण भी है। तो विभिन्न अंगक हैं और इनका अपना अपना कार्य बटा हुआ है, ठीक है। तो ये चीज़ें। अब देखिए जंतु कोशिका प्रकृति में यूकैरियोटिक होती है, तो आपको बता चुके हैं यूकैरियोटिक क्या कहलाते, प्रोकैरियोटिक क्या कहलाते हैं। तो यूकैरियोटिक मतलब जो कोशिकाएं जीवों में होती हैं, ठीक है, जबकि प्रोकैरियोटिक जैसे आपका मोनेरा जगत है तो उसमें जितने भी जीवधारी आते हैं वो प्रोकैरियोटिक होते हैं। तो यूकैरियोटिक प्रोकैरियोटिक में प्रमुख अंतर क्या होता है? तो जो यूकैरियोटिक है इसमें स्पष्ट केंद्रक होता है, इसके बाद इसमें जो है विभिन्न जो आपके कोशिकांग होते हैं वो उपस्थित होते हैं, जबकि प्रोकैरियोटिक में कुछ कोशिकांग जो हैं वो अनुपस्थित होते हैं। तो ये अंतर आपको बता चुके हैं, इसके क्वेश्चन भी आपको करवा चुके हैं, ठीक है। तो इसका जो फर्स्ट क्वेश्चन है आज का, उसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, जो जानवर होते हैं वो अरबों कोशिकाओं से मिलकर बने होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने स्पष्ट किया है कि नवीन कोशिकाओं का जन्म पहले से विद्यमान कोशिकाओं से होता है? अब ये चार ऑप्शन दिए गए हैं।
तो इसमें क्वेश्चन में क्या कहा गया है कि नवीन कोशिकाएं मतलब जो नई कोशिकाएं बन रही हैं उनका जन्म अपने आप नहीं हो हो रहा, बल्कि जो पहले से विद्यमान कोशिकाएं हैं उनसे ही ये नई कोशिकाएं बनती हैं। ये मत जो है वो किसने दिया है? तो इसका करेक्ट आंसर आपका ऑप्शन ए हो जाएगा। ये मत दिया है बर्चो महोदय ने। ठीक है, अब देख लेते हैं इनके बारे में। अठारह सौ पचपन में सर्वप्रथम बर्चो महोदय, बर्चो कहीं कहीं मिलता है, कहीं कहीं बिरचो भी लिखा होता है, एक ही बात है। इन्होंने स्पष्ट किया था कि जो नई कोशिकाएं हैं, जो नवीन कोशिकाएं हैं, उनका जन्म पहले से जो विद्यमान पुरानी कोशिकाएं हैं उन्हीं से होता है। तो ये मत भी आपको विभिन्न विद्वानों के मत कोशिका के बारे में जिसने दिए हैं वो आपको बताए, सारी खोजें बताई। केंद्रक की खोज किसने की, केंद्रिका की खोज किसने की है, आपके तारक काय की खोज किसने की है जिसे हम सेंट्रोसोम कहते हैं, कोशिका द्रव्य की खोज किसने की है, प्रोटोप्लाज्म मत किसने दिया है, ये सारी चीज़ें आपको बता चुके थ्योरी में, ठीक, और प्रैक्टिस सेट में भी हमने कवर करवाई हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, दिया गया है एक मात्र कोशिका से संतति कोशिकाओं के निर्माण को कहा जाता है। मात्र कोशिका मतलब यहाँ पर है आपकी जो मात्र कोशिका है उससे नई संतति कोशिकाएं अर्थात संतानों का जन्म हो रहा है, निर्माण हो रहा है, तो इसे क्या कहेंगे? कोशिका द्रव्य कहेंगे, कोशिका विभाजन कहेंगे, कोशिका भित्ति कहेंगे या केंद्रक द्रव्य कहेंगे? तो इसका करेक्ट आंसर जो होगा वो आपका ऑप्शन बी हो जाएगा। यही कोशिका विभाजन कहलाता है, यही सेल डिवीजन आपका कहलाता है। ठीक है, अब देखिए यहाँ कोशिका विभाजन के बारे में, तो कोशिका तथा कोशिका द्रव्य, अब आपको कोशिका द्रव्य बार बार नहीं बताएंगे क्या कहलाता है, खूब अच्छे से हम बता चुके हैं पहले। तो कोशिका और कोशिका द्रव्य की जब वृद्धि होती है तो इस कारण एक ऐसी स्थिति आ जाती है जब यह संबंध टूट जाता है। क्या हो जाता है, इनके बीच जो संबंध है वो टूट जाता है इनकी वृद्धि होने के कारण, और जो मातृ कोशिका है वो संतति कोशिकाओं में विभक्त हो जाती है। मातृ कोशिका से अंदाजा आपको ये लगाना है कि जो जीवन का प्रारंभ करने वाला मूल बिंदु है वो विभक्त हो जाता है और इससे नई संततियां यानी संतानें प्रकट हो जाती हैं। ठीक है, इस प्रकार एक मात्र कोशिका से संतति कोशिकाओं के निर्माण को क्या कहा जाता है, आपका कोशिका विभाजन, सेल डिवीजन कहा जाता है। अतः कोशिका विभाजन का प्रमुख कार्य क्या होता है, तो इसका प्रमुख कार्य क्यों होता है ये सेल डिवीजन? जैसे हमारे शरीर के अंदर कोई कोशिकाएं टूट जाती हैं, ठीक है, यदि वो फिर से दोबारा निर्मित नहीं होंगी तो हमारा शरीर तो नष्ट ही होने लगेगा। लेकिन इनमें इतनी क्षमता होती है कि जो कोशिकाएं हैं टूटी फूटी, उनको एक तो आपका जो अंगक होता है जिसे हम लाइसोसोम कहते हैं वो पचा देता है, या फिर होता क्या है कि जो कोशिकाएं आ, मतलब नष्ट हो जाती हैं तो उसके स्थान पर जो पुरानी कोशिका थोड़ी बहुत बच जाती है उससे डिवीजन हो जाता है यानी विभाजन हो जाता है और उस स्थान पर नई कोशिका उत्पन्न हो जाती है। ठीक है, तो अतः कोशिका विभाजन का प्रमुख कार्य एक कोशिका से अनेक संतति कोशिकाएं यानी डॉटर सेल्स को जन्म देना है।
ये कोशिकाएं मानव और अन्य प्राणियों में शारीरिक वृद्धि, क्षतिग्रस्त ऊतकों के पुनरुत्पादन, नवीन अंगों की वृद्धि और लैंगिक अलैंगिक जनन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती हैं। अब अगला क्वेश्चन है, सामान्यतया कोशिका विभाजन कितने प्रकार का होता है? तो मुख्य रूप से जो हम पढ़ते हैं कोशिका विभाजन, सेल डिवीजन, वो कितने टाइप्स का होता है? टू टाइप्स का होता है आपका सेल डिवीजन, ठीक है। लेकिन एक और हमें अलग से पढ़ने को मिलता है तो वो हम बाद में देखेंगे, लेकिन अभी जो मुख्य रूप से पूछा जाता है कोशिका विभाजन कितने प्रकार का होता है, तो इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, दो प्रकार का होता है। एक तो आपका समसूत्री विभाजन और एक होता है आपका अर्धसूत्री विभाजन, ठीक है, माइटोसिस और मियोसिस। अब देखिए दो प्रकार का होता है कोशिका विभाजन। पहला तो समसूत्री जिसे माइटोसिस कहेंगे, याद रखना आप समसूत्री ना दे करके हिंदी में ही लिख देते हैं माइटोसिस इस तरीके से। तो माइटोसिस का मतलब होता है समसूत्री और मियोसिस का मतलब होता है अर्धसूत्री, ठीक है, तो इसके नाम से जाना जाता है। ये मुख्य दो प्रकार हैं, लेकिन इसके अलावा एक अन्य कोशिका विभाजन भी पाया जाता है, उसे हम सूत्री विभाजन कहते हैं, उसे हम एमाइटोसिस कहते हैं। तो कन्फ्यूजन नहीं रखना है, मियोसिस अर्धसूत्री विभाजन, माइटोसिस समसूत्री विभाजन, एमाइटोसिस सूत्री विभाजन, ठीक है। अब देखिए अगला क्वेश्चन। अब ये जो विभाजन दिए हैं इनके अन्य नाम भी होते हैं, तो यहीं आपको क्लियर कर दें कि जो समसूत्री विभाजन होता है वो अलैंगिक कोशिकाओं में होता है, मतलब एक ऐसा होता है अप्रत्यक्ष या परोक्ष कह सकते हैं इसको, क्या कहेंगे, परोक्ष। और जबकि जो अर्धसूत्री विभाजन होता है वो लैंगिक यानी जनन सेल्स में होता है, ठीक है, और ये आपका जो है ये प्रत्यक्ष होता है। तो देखिए प्रत्यक्ष केंद्रक विभाजन किस कोशिका विभाजन को कहते हैं, तो यही क्वेश्चन अभी हमने आपको बताया, प्रत्यक्ष किसे कहेंगे, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका सूत्री विभाजन या माइटोसिस, इसको कहा जाता है प्रत्यक्ष केंद्रक विभाजन। अब देखिए सूत्री विभाजन होता क्या है, एमाइटोसिस क्या कहलाता है। तो जो असूत्री विभाजन है या इसको सूत्री विभाजन कहते हैं, विभाजन एमाइटोसिस जो है यह विभाजन जीवों में जीवाणु, कवक, प्रोटोजोआ, शैवाल आदि में देखने को मिलता है। इसे प्रत्यक्ष केंद्रक विभाजन भी कहा जाता है। इसमें केंद्रक पहले कैसा हो जाता है, लंबा हो जाता, फिर सीधा दो भागों में विभक्त हो जाता है। प्रत्येक भाग से प्रत्येक भाग में एक संतति केंद्रक पहुंच जाता है। मान के चलिए ये जो केंद्रक है इसमें विभाजन हुआ, मान के चलिए जीवाणु के अंदर जो केंद्रक है, ठीक है, तो इसमें विभाजन हो गया। अब जो विभाजन हो गया तो दो अलग अलग जो केंद्रक बन गए, और जो अलग अलग दो केंद्रक बन जाते हैं तो इनमें पुनः से आपका जो है डिवीजन होता रहता है। तो ये जो असूत्री विभाजन है जीवों, जीवाणुओं, कवक, प्रोटोजोआ में, और ये प्रत्यक्ष हम देख सकते हैं, ठीक है, प्रत्यक्ष होता है। तो प्रत्यक्ष केंद्रक विभाजन किसे कहेंगे, असूत्री या फिर सूत्री विभाजन, एमाइटोसिस को।
अगला क्वेश्चन है माइटोसिस। अब यहाँ हमने हिंदी में भी लिख दिया है, लेकिन एक कभी कभी क्वेश्चन आपको डायरेक्ट पूछेगा माइटोसिस शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया। तो पहले तो आपको पता होगा कि माइटोसिस किस विभाजन को कहते हैं, तभी तो आप इसका आंसर दे पाएंगे। तो माइटोसिस किसे कहते हैं? समसूत्री विभाजन को, ठीक है। तो इस शब्द का प्रयोग बताना है सबसे पहले किसने किया था। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, वाल्थर फ्लेमिंग। कहीं कहीं वाल्टर फ्लेमिंग लिखा होता है, ठीक है। अब देख लेते हैं ये क्या होता है समसूत्री कोशिका विभाजन, माइटोसिस सेल डिवीजन। तो इसे परोक्ष कोशिका विभाजन कहेंगे, ठीक है। और ये अलैंगिक होता है, ठीक है। कैसे अलैंगिक? मतलब परोक्ष भी होता है, परोक्ष मतलब दिखाई नहीं देता, ठीक है। जबकि आपका सूत्री विभाजन जो था एमाइटोसिस वो प्रत्यक्ष था। तो इसको परोक्ष, क्वेश्चन ये भी पूछ सकता है कि परोक्ष कोशिका विभाजन किसे कहते हैं, तो समसूत्री कोशिका विभाजन को। अब जो माइटोसिस शब्द है इस, इसका सबसे पहले प्रयोग सन अठारह सौ बयासी में, ये भी याद रखिए, ठीक है। किसने किया? वाल्थर फ्लेमिंग महोदय ने किया। उन्होंने ही कोशिका विभाजन का जो नाम है वो माइटोसिस रखा है। तो जो कोशिका विभाजन को माइटोसिस ये भी पूछ सकते हैं नाम किसने रखा, तो इन्हीं ने रखा, वाल्थर फ्लेमिंग ने। और इसका अर्थ क्या होता है? तो समसूत्री का अर्थ होता है धागे की तरह निर्माण। माइटोसिस का अर्थ क्या है? धागे की तरह निर्माण। वास्तव में माइटोसिस का अर्थ है केंद्रक का विभाजन, परंतु व्यवहारिक रूप में यह शब्द केंद्रक और कोशिका द्रव्य दोनों के विभाजन के लिए इस्तेमाल होता है। तो जो केंद्रक का विभाजन होता है वो तो आपकी विभिन्न जो स्टेज होती हैं, प्रोफेज, मेटाफेज, एनाफेज करके इनमें होता है, लेकिन जो कोशिका द्रव्य विभाजन वो साइटोकाइनेसिस कहलाता है। थ्योरी में बहुत अच्छे से आपको बताया है। तो इस प्रकार का कोशिका विभाजन शरीर की कायिक सेल्स में होता है। इस प्रकार के विभाजन में जो मातृ कोशिका है अर्थात जो मदर सेल है वो डिवाइड होकर के दो समान नई डॉटर सेल संतति कोशिकाएं बनाती है। तो ये फैक्ट आपको याद रखना है, इसका मूल फैक्ट यही है कि इसमें जो मातृ कोशिका है वो विभाजित होकर क्या करती है, दो समान संतति कोशिकाएं बनाती है। समसूत्री कोशिका विभाजन एक ऐसी प्रक्रिया निरंतर जो चलती रहती है। समसूत्री विभाजन एक जटिल प्रक्रम है जो कई चरणों या अवस्थाओं में होता है। तो इसके चरण भी आप याद रखिए, फिर इन चरणों से बहुत ही डिफ़िकल्ट क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो जब आप थ्योरी इसकी जाने रहेंगे तभी इनके आप क्वेश्चन लगा पाएंगे। तो इसके बाद जो हम प्रैक्टिस सेट लाएंगे उसमें यही क्वेश्चन करेंगे, ठीक है, इनकी अवस्थाओं से। अभी ये बेसिक है आपके विभाजन का। तो समसूत्री विभाजन कैसी प्रक्रिया, जटिल है, निरंतर प्रक्रिया है, इतने चरणों में ये होती है। तो पहली इसकी जो अवस्था होती है वो विश्रामावस्था या इंटरफेज कहलाती है। दूसरी स्टेज प्रोफेज होती है, मेटाफेज, फिर एनाफेज, फिर टेलोफेज, ठीक है। तो ये तो आपके केंद्रक विभाजन यहाँ संपन्न होता है। फिर इसके बाद जो लास्ट स्टेज आती है जिसे हम कहते हैं साइटोकाइनेसिस, जिसमें कोशिका द्रव्य विभाजन होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, अर्धसूत्री विभाजन जिसे हम मियोसिस कहेंगे, इसका नामकरण किसने किया? तो ए नहीं देंगे, डायरेक्ट लिख देंगे मियोसिस। क्या कहेंगे? मियोसिस का नामकरण किसने किया है? तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा फार्मर तथा मूरे या मुर्रे, कहीं कहीं मिलता है इस तरीके से लिखा, ठीक है। इन्होंने इसका नामकरण किया। तो एक बात नामकरण की है और एक बात होगी आपकी खोज की कि इसकी खोज किसने की है। तो थोड़ा सा देख लेते हैं मियोसिस के बारे में। तो अर्धसूत्री कोशिका विभाजन या जो मियोसिस है इसकी खोज तो की थी किसने? बीजमैन ने, परंतु नामकरण इसका जो मियोसिस रखा वो किसने रखा? फार्मर मूरे ने रखा। कब रखा? उन्नीस सौ पाँच में। सन भी आप याद रखिए। इस प्रकार का जो कोशिका विभाजन है केवल जनन कोशिकाओं में होता है, यानी लैंगिक जो कोशिकाएं होती हैं उनमें होता है। इस कोशिका विभाजन के द्वारा जंतु में शुक्राणु और अंडाणु तथा पादपों में नर और मादा युग्मक बनते हैं। अब आप देखेंगे कि जो आपका अर्धसूत्री विभाजन है दो स्टेज में पूर्ण होता है, ठीक है। तो ये जो है याद रखेंगे कौन सा आपका प्रत्यक्ष है, कौन सा परोक्ष है, कौन सा अलैंगिक है, कौन सा लैंगिक है, ठीक है। अब इसमें क्या होता है, गुणसूत्रों की संख्या आधी रह जाती है, इस कारण इस कोशिका विभाजन को न्यूनकारी कोशिका विभाजन कहते हैं। क्वेश्चन ये भी पूछ सकता है कि न्यूनकारी कोशिका विभाजन किस विभाजन का दूसरा नाम है? रिडक्शनल सेल डिवीजन इसी को कहते हैं, ठीक है। इसमें क्या होता है, जो आपके नर या मादा हो या शुक्राणु अंडाणु हो, ये क्या होते हैं, इनमें गुणसूत्र जोड़ों के रूप में होते हैं और जब इनमें रिप्रोडक्शन होता है तो आधे आधे गुणसूत्र मिल करके एक आपके जो डॉटर सेल्स होती है उसका निर्माण यहाँ पर करते हैं, ठीक है। अब देखिए अगला क्वेश्चन, माइटोसिस कोशिका विभाजन के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा सही वाक्य है? तो इस तरीके से आपके जटिल क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अब जो माइटोसिस है ये क्या कहलाता है? तो ये तो आपका कहलाता है समसूत्री विभाजन। क्या कहलाता है? समसूत्री विभाजन। तो इसके बारे में ये चार कथन दिए हैं, इनमें से तीन गलत हैं और एक सही है, तो वही हमें बताना है। तो दिया है क्रोमोसोम इस तरह से विभाजित होते हैं कि संतति कोशिकाओं को उच्च मात्रा में वंशानुगत पदार्थ प्राप्त होता है। नेक्स्ट है क्रोमोसोम इस तरह विभाजित कि संतति कोशिकाओं को समान मात्रा में वंशानुगत प्राप्त होता है। फिर गुणसूत्र इस प्रकार विभाजित हैं कि विभिन्न संतति कोशिकाओं को समान मात्रा में वंशानुगत जो पदार्थ है वो प्राप्त होगा। या गुणसूत्र इस प्रकार से विभाजित हैं कि संतति कोशिकाओं को कम मात्रा में वंशानुगत पदार्थ प्राप्त होगा। तो इसका जो करेक्ट आंसर है तभी आप दे पाएंगे जब आप माइटोसिस के बारे में, अर्धसूत्री समसूत्री विभाजन जो होते हैं इनके बारे में आप डिटेल से पढ़े रहेंगे, ठीक है। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो आपका ऑप्शन बी होता है।
अब थोड़ा सा देख लेते हैं जो माइटोसिस है, जो समसूत्री विभाजन है, यह कोशिका विभाजन का एक रूप है जिसमें एक यूकैरियोटिक, अब जैसे ही यूकैरियोटिक आया आपके दिमाग में आ जाना चाहिए कि इसमें स्पष्ट केंद्रक होता, विभिन्न प्रकार के कोशिकांग इसमें उपस्थित होते हैं, ठीक है, आदि चीज़ें। तो यूकैरियोटिक कोशिका का ही एक आनुवंशिक सामग्री के साथ दो संतति कोशिकाओं का निर्माण करने के लिए विभाजित होता है, अभी आपको बताया क्वेश्चन में। नेक्स्ट है, यह कोशिका चक्र का एक हिस्सा है और डी एन ए प्रतिकृति के बाद होता है, जिसके परिणामस्वरूप मातृ कोशिका के जीनोम को गुणसूत्रों के दो समान सेटों में विभाजित, मतलब एक मातृ कोशिका से दो समान संतति कोशिकाएं प्राप्त होती हैं। फिर दिया है माइटोसिस में गुणसूत्र कोशिका के मध्य में पंक्तिबद्ध हो जाते हैं और अलग हो जाते हैं ताकि प्रत्येक नई कोशिका में गुणसूत्र का पूरा सेट हो जो मातृ कोशिका और एक दूसरे के समान हो। तो ये है आपके जो कुछ डिफ़िकल्ट क्वेश्चन है, तो इसी तरीके के क्वेश्चन हम अगले प्रैक्टिस सेट में लगाएंगे ताकि आप वहाँ पर समझ भी सकें कि किस तरीके से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। जैसे ये क्वेश्चन आ जाएगा तो बहुत से बच्चे इसका आंसर गलत लगाएंगे, ठीक है, क्योंकि जब वो डिटेल से जाने नहीं रहते कि क्या होता है असूत्री, समसूत्री, अर्धसूत्री विभाजन, तो फिर इस तरीके से गलत भी हो सकते क्वेश्चन। नेक्स्ट है कोशिका विभाजन को बढ़ावा देता है। तो ये हमने पादप हार्मोन आपको बहुत अच्छे से पढ़ाए हैं जब हम पादप जगत का वर्गीकरण कर रहे थे। पांच जगत वर्गीकरण जो प्रणाली है उसमें एक जगत आपका पादप जगत आता है। तो पादप जगत में हमने बहुत सी चीज़ें आपको बताई हैं। पादपों में पोषण क्या होता, पादपों में जो आपके हार्मोन्स हैं वो क्या होते हैं, पादपों में जीवाणु द्वारा रोग, विषाणु द्वारा रोग किस प्रकार से होते, पूरे पादप की संरचना, जड़, तना, पत्ती, भूमिगत तना, अर्धवायवीय तना, वायवीय तना, जड़ें कितने प्रकार की होती, मूसला जड़ें, अपस्थानिक जड़ें, आवृत बीजी, अनावृत बीजी, टेरिडोफाइटा, ब्रायोफाइटा, बहुत सी चीज़ें आपको हम बता चुके हैं, ठीक है। तो आप प्लेलिस्ट बनी हुई है, आप सारी क्लासों को वहां जा कर के देख सकते हैं। तो कोशिका विभाजन को बढ़ावा कौन सा हार्मोन देता है, क्वेश्चन ए है। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो ऑप्शन ए हो जाएगा, <clears throat> साइटोकाइनिन। ये हमने आपको बताया है कि साइटोकाइनिन क्या होता है, जिब्रेलिन का क्या कार्य होता है, एब्सिसिक अम्ल का, ऑक्सिन का क्या कार्य होता है, इसके अलावा जो अन्य हार्मोन्स होते हैं वो भी आपको बताया। फिर भी यहाँ हम देख लेते हैं, इसका जो करेक्ट आंसर है आपका ऑप्शन ए है, साइटोकाइनिन, ठीक। अब जो एब्सिसिक अम्ल है यह एक पादप हार्मोन है, ये सभी पादप हार्मोन है, ठीक है। यह पौधों में बीज और कलियों में सुप्तता को बढ़ावा देता है। <clears throat> साइटोकाइनिन भी पादप हार्मोन है, यह कोशिका विभाजन को बढ़ावा देता है, सेल डिवीजन को। इसीलिए कहते हैं हर एक चैप्टर को जोड़ करके पढ़िए, क्योंकि हर एक चैप्टर एक दूसरे से जुड़ा है। नेक्स्ट है जिब्रेलिन। जिब्रेलिन एक पादप हार्मोन है, पौधे के तने में बढ़ावा आ, मतलब देता है। ऑक्सिन ऑक्सिन भी हार्मोन है, पादप हार्मोन, कोशिका वृद्धि को ये बढ़ावा देता है। और डिटेल में आप थ्योरी पढ़ सकते हैं।
आज का लास्ट क्वेश्चन रहेगा, जनन कोशिकाओं में संपन्न होता है। तो अभी आपको डिटेल में बताया, इसका आंसर आपको कमेंट्स में देना है कि जनन कोशिकाएं जो लैंगिक सेल्स होती हैं उनमें कौन सा विभाजन संपन्न होता है। तो इसका जो है कमेंट्स में आप आंसर देंगे। तो ये रहे आज के दस क्वेश्चन। आपको एनालिसिस कैसा लगा, आप अपनी प्रतिक्रिया कमेंट्स में ज़रूर व्यक्त कीजिएगा। और आप यदि प्रीवियस क्वेश्चन पेपर लगाना चाहते हैं तो उसका भी एक हमने जो है लेक्चर आपको दिया था, उसमें आठ क्वेश्चन किए थे और बहुत अच्छे से उनका विश्लेषण भी आपको करवाया, तो उनको भी आप ज़रूर देखते रहिए। सबसे पहले आपको यही सजेस्ट करेंगे कि आप सबसे पहले थ्योरी क्लियर करें, इसके बाद प्रैक्टिस सेट लगाइए, क्योंकि जब तक थ्योरी क्लियर नहीं होती तो कुछ क्वेश्चंस ऐसे होते हैं जिनके आंसर हम नहीं लगा पाते। ठीक है, तो <clears throat> आपका यदि कोई डाउट बनता है तो आप वो भी कमेंट्स के माध्यम से पूछ सकते हैं। और हमारी बायोलॉजी की जो थ्योरी वाली क्लासें हैं उसके भी हम आपको रेगुलर वीडियो तो अपलोड नहीं कर पाते हैं, क्योंकि थोड़ा सा जो समय है वो मिल नहीं पाता है, स्कूल जाने का रहता है, ठीक है, और फिर कुछ घर के कामकाज भी होते हैं, इस कारण से फिर भी हम आपको बहुत सारा जो है मैटर करवा चुके हैं। तो आप प्लेलिस्ट बनी है, पात्रता परीक्षा के भी आप वीडियोस देखिए, केमिस्ट्री फिजिक्स वहाँ बहुत अच्छी करवाई थी। और जब हमारा एक बार बायोलॉजी क्लियर हो जाएगा तो हम फिर से उसकी आ, मतलब शुरुआत से क्लासेस स्टार्ट करेंगे। ठीक है, तो मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।